संघर्ष का दीपक। गांव के एक कोने में एक युवा लड़का अर्जुन हर रोज एक पुरानी किताब को पकड़कर बैठा रहता था। वह किताब उसकी माँ की अंतिम निशानी थी, जो उसे हमेशा कहती थी, ज्ञान ही सबसे बड़ी दौलत है। लेकिन अर्जुन के पिता एक गरीब किसान थे और घर में दो वक्त की रोटी जुटाना ही मुश्किल था। अर्जुन पढ़ाई करना चाहता था, लेकिन हालात उसकी राह में दीवार बन खड़े हुए थे। एक दिन अर्जुन ने गांव के मंदिर के पास बैठे महात्मा बुद्ध को देखा। उनके चेहरे की शांति और तेज ने अर्जुन को आकर्षित किया। वह उनके पास गया और बोला, गुरुदेव, मैं पढ़ना चाहता हूँ, गरीब पर गरीबी मुझे रोकती है। क्या मेरा सपना कभी सच होगा? बुद्ध ने उसकी आंखों में झांक कर कहा, तुम्हारी समस्या गरीबी नहीं, तुम्हारा डर है। क्या तुम अपने सपने के लिए संघर्ष कर सकते हो? अर्जुन ने सहमति में सिर हिलाया, लेकिन वह यह नहीं समझ पाया कि बुद्ध का इशारा किस ओर है। अर्जुन ने अगले ही दिन मेहनत करनी शुरू कर दी। उसने खेतों में मजदूरी की, गांव के घरों में छोटे मोटे काम किए और एक एक पैसा जोड़ने लगा। लेकिन उसकी राह में रुकावटें कम नहीं थीं। गांव के लोग उसका मजाक उड़ाते और कहते, किसान का बेटा राजा नहीं बन सकता, पढ़ाई तुम्हारे बस की बात नहीं। अर्जुन का आत्मविश्वास डगमगाने लगा, लेकिन हर बार उसे बुद्ध के शब्द याद आते, संघर्ष ही तुम्हारा असली शिक्षक है। एक रात जब अर्जुन खेत में काम कर रहा था, तभी तेज बारिश शुरू हो गई। उसका सारा काम बर्बाद हो गया। वह टूट चुका था। उसकी आंखों से आंसू बह निकले। उसी वक्त बुद्ध वहां आए और बोले, यह समय हारने का नहीं। जो दीपक तू अपने अंदर जलाना चाहता है, उसे बाहर की आंधियां बुझा नहीं सकती। उठ और फिर कोशिश कर। अर्जुन ने हिम्मत जुटाई और अगले दिन फिर से काम शुरू किया। उसने कई कठिनाइयों का सामना किया, लेकिन धीरे धीरे उसने इतना पैसा इकट्ठा कर लिया कि वह कि वह शहर जाकर पढ़ाई कर सके। कुछ वर्षों बाद अर्जुन एक विद्वान बनकर अपने गांव लौटा। उसने न केवल अपने सपने को पूरा किया, बल्कि गांव के बच्चों के लिए एक स्कूल भी खोला। अर्जुन ने सबके सामने बुद्ध को प्रणाम करते हुए कहा, गुरुदेव, आपकी वह सीख संघर्ष ही असली शिक्षक है, ने मेरा जीवन बदल दिया। गांव के लोगों ने भी अर्जुन की कहानी से प्रेरणा ली और अपनी सोच को बदलने का संकल्प लिया। संघर्ष जीवन का सबसे बड़ा।